गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम class 9th की social science की worksheet नंबर 72 को डिस्कस करेंगे। बेटा ये आपके भूगोल के चैप्टर भारत आकार और स्थिति से रिलेटेड है और इस वर्कशीट में हम इस चैप्टर की रिवीजन करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों। बेटा हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश अपनी स्थल सीमाएँ भारत के साथ साझा नहीं करता है? तो ऑप्शन है पाकिस्तान, चीन, नेपाल और तजाकिस्तान। तो बेटा ये फर्स्ट जो तीन हैं ये सब तो शेयर करते हैं अपनी बाउंड्रीज इंडिया के साथ, लेकिन जो घ तजाकिस्तान है इसकी बाउंड्री इंडिया के साथ नहीं लगती है। तो इसका आंसर है बेटा घ तजाकिस्तान। सेकंड क्वेश्चन है बेटा, कौन सा अक्षांश भारत को लगभग दो बराबर भागों में बांटता है? ऑप्शन क है कर्क रेखा, ख तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश, ग दोनों और घ इनमें से कोई भी नहीं। तो बेटा कर्क रेखा और ख तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश ये दोनों सेम है, क्योंकि कर्क रेखा का मान ही यही होता है तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश। तो आंसर होगा बेटा इसका हमारा ग दोनों। थर्ड क्वेश्चन है बेटा, रेखांकित वाक्यांश को सही करके वाक्य को पुनः लिखिए। भारत दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। तो बेटा भारत जो है वो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित नहीं है, उत्तरी गोलार्ध में। बेटा हमारा जैसे ये ग्लोब होता है तो इसको ये बीचों बीच जीरो डिग्री पे विषुवत रेखा इसको दो बराबर भागों में बांटती है। जो ऊपर वाला हमारा भाग होता है वो तो हमारा उत्तरी गोलार्ध और नीचे वाला होता है दक्षिणी गोलार्ध। तो भारत जो है हमारे उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा बेटा कि भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। फोर्थ क्वेश्चन है बेटा, रेखांकित वाक्यांश को सही करके वाक्य को पुनः लिखिए। क्षेत्रफल के आधार पर भारत विश्व में पांचवें स्थान पर है। तो बेटा ये गलत है, पांचवें स्थान पर नहीं है, भारत जो है सातवें स्थान पर है। तो इसका आंसर हो जाएगा बेटा क्षेत्रफल के आधार पर भारत विश्व में सातवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, निम्न वाक्यों में सही व गलत बताइए। वर्तमान में भारत में 28 राज्य हैं और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो बेटा अभी प्रेजेंट में 28 राज्य हैं लेकिन 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो इस ये जो है वाक्य ये गलत है बेटा, तो इसका आंसर है गलत। तो फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर है बेटा हमारा गलत।
सिक्स क्वेश्चन है बेटा, निम्न वाक्यों में सही व गलत बताइए। तो बयासी डिग्री तीस मिनट पश्चिमी देशांतर को भारत का प्रमुख याम्योत्तर माना गया है। तो बेटा जो भारत का प्रमुख याम्योत्तर है वो बयासी डिग्री तीस मिनट पश्चिमी देशांतर नहीं है बेटा, वो बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर है। तो इसलिए हमारा ये जो वाक्य है ये गलत है और इसका आंसर होगा सिक्स का आंसर है हमारा गलत। सेवन्थ क्वेश्चन है बेटा, नीचे दिए गए प्रश्न में एक कथन ए और उसका कारण आर दिए गए हैं, इन वाक्यों को पढ़कर सही विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ कथन दिया गया है बेटा, भारत का देशांतरीय विस्तार लगभग 30 डिग्री है। तो ये सही है कि लगभग 30 डिग्री है भारत का देशांतरीय विस्तार जो है। कारण दिया है कि बयासी डिग्री 30 मिनट पश्चिमी देशांतर को भारत का प्रमुख याम्योत्तर माना गया है। ये गलत है बेटा, क्योंकि बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर को भारत का प्रमुख याम्योत्तर माना गया है। तो इसका आंसर है बेटा सी। तो इसका आंसर होगा सी, ए सही है पर आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, अरब सागर में स्थित द्वीप समूह का नाम लिखिए। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं अपनी पिछली वर्कशीट्स में। तो आंसर है बेटा लक्षद्वीप। जो लक्षद्वीप है वो अरब सागर में स्थित है। नाइन्थ क्वेश्चन है बेटा, भारत के किस राज्य की सीमाएं नेपाल, भूटान और चीन तीनों देशों से लगती है? तो आंसर है बेटा सिक्किम। सिक्किम की जो सीमा है वो नेपाल, भूटान और चीन तीनों देशों से लगती है। टेंथ क्वेश्चन है बेटा, दिशाओं के आधार पर निम्न में से किस भारतीय पड़ोसी देश की स्थिति गलत मिलाई हुई है? तो यहाँ पर हमें ऑप्शन में पहला दिया है बेटा पाकिस्तान उत्तर पश्चिम, ये सही है। सेकंड है नेपाल उत्तर, ये उत्तर दिशा में है नेपाल भारत में, ठीक है। बांग्लादेश पश्चिम, तो बांग्लादेश पश्चिम में नहीं है बेटा, वो पूर्व में है। और श्रीलंका दक्षिण, तो ये फोर्थ सही है, श्रीलंका दक्षिण में है। तो इसका आंसर होगा बेटा हमारा थर्ड बांग्लादेश, जो कि गलत मिलान है। अब बेटा यहाँ वर्कशीट के एंड में कोविड से संबंधित एक संदेश दिया गया है, दो गज अथवा छः फीट की शारीरिक दूरी का पालन करें। तो बच्चों हम सभी को कोरोना वायरस से बचने के लिए आपस में दो गज और छः फीट की शारीरिक दूरी बनाए रखनी चाहिए ताकि हम इस वायरस से बच सकें। तो यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप बच्चों आपको ये वर्कशीट समझ में आ गई होगी। अगर बेटा कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वर्कशीट समझ में आ गई है, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको time से मिल सके। बाय बाय बच्चों, हैव अ गुड डे प्यारे बच्चों।